Hello everyone, welcome to LearnSure. आज हम डिस्कस करने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग। आज जितनी भी क्वेरी आपकी JJA के टाइपिंग के रिगार्डिंग है, सारी टाइपिंग के क्वेश्चंस को मैं आंसर करने वाला हूँ, जो भी आपके मैसेज में आते हैं और जो भी बच्चों की जनरल क्वेरी होती है। तो टाइपिंग टेस्ट के बारे में हम डिस्कस करेंगे आज। और ये टाइपिंग टेस्ट किस एग्जाम के लिए है, ये एग्जाम है हमारा JJA का, जिसके लिए पूरी सीरीज चला रखी है मैंने ग्रामर की। और ये कौन कंडक्ट करता है, हमारा DELHI HIGH COURT। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इसमें बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी आपको, जो आपको बहुत हेल्प करने वाली है टाइपिंग टेस्ट के लिए। अब बात की जाए टाइपिंग टेस्ट की, तो जो टाइपिंग टेस्ट की रिक्वायरमेंट थी, जो पिछला एग्जाम हुआ है JJA का, उसके अंदर थी 40 वर्ड पर मिनट मांग रखी थी, ठीक है। और बच्चे जो थे लगभग 90% से ज़्यादा बच्चे क्या हो गए थे उस टेस्ट के अंदर, फेल हो गए थे टाइपिंग टेस्ट के अंदर। उसको जानेंगे क्यों हो गए थे। हालांकि एक मैंने जल्दी उस टाइम वीडियो बनाई थी, बट आज जो होगा वो फाइनल कंक्लूजन होगा टाइपिंग टेस्ट में बच्चों के फेल होने का, बच्चे कैसे इसको you know compete कर सकते हैं, कैसे टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई कर सकते हैं ईजिली। सबसे पहले एक चीज़ जो डिस्प्यूट हुई थी, वो ये डिस्प्यूट हुई थी कि बच्चों ने जब स्क्रीन देखी, देखो स्क्रीन के अंदर ऐसे रिजल्ट आया था, जब जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया, मान लो किसी ने टाइपिंग टेस्ट दिया और उसके 2100 स्ट्रोक है, ठीक है। ये सबसे पहली चीज़ तो डिस्प्यूट की ये थी कि 2100 स्ट्रोक्स दिखाए उसने, तो बच्चों ने क्या किया, उसको डबल कर लिया और स्पीड अपनी मान ली 42। ये सबसे बड़ी गलती की बच्चों ने। अब जैसे मान लो किसी ने 2500 स्ट्रोक किए हैं, तो उसको लग रहा है कि उसकी स्पीड कितनी होगी, 50 वर्ड पर मिनट की। जनरली ऐसे काउंट करते हैं हम, लेकिन प्रॉब्लम जो क्रिएट हुई वो ये क्रिएट हो गई कि जो हमारा एग्ज़ाम अथॉरिटी था, जो DELHI HIGH COURT या जो डिस्ट्रिक्ट court के जो एग्ज़ाम कंडक्ट करा रहे हैं, उन्होंने ये उन्होंने जो जज किया वो जज किया वर्ड के अकॉर्डिंग। देखिए उन्होंने काउंट किया वर्ड पर और हम काउंट कर रहे थे किसके ऊपर, स्ट्रोक्स के ऊपर, तो इस वजह से प्रॉब्लम हो गई। तो जिनको लगा कि पच्चीस सौ क्या कहते हैं 2500 स्ट्रोक्स हैं तो उसके सीधा डबल कर लिया तो 50, नहीं ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने वर्ड पर काउंट किया और वर्ड को काउंट किया गया, इसीलिए प्रॉब्लम क्रिएट हुई। तो सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो आपके स्क्रीन में जो स्ट्रोक दिखाए जा रहे हैं वो आपकी टाइपिंग स्पीड नहीं है, क्योंकि स्ट्रोक के अंदर तो आपका बैक स्पेस भी काउंट है, आपके गलत वर्ड भी काउंट है, तो वो तो काउंट नहीं होंगे ना स्पीड के अंदर। तो इसलिए इस चीज़ को ध्यान रखना आप लोगों को। अब ये जो नोटिफिकेशन आया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, मैं आज दोबारा से थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है। 6 मार्च को आया था टाइपिंग टेस्ट के बाद, क्योंकि बच्चों ने बहुत सारी पीआईएल डाल दी थी, क्वेरी डाल दी थी, उसके ऊपर क्या कहते हैं high court ने सोचा और उसके ऊपर एक नोटिफिकेशन जारी करना पड़ा उसको। और ये क्या नोटिफिकेशन था, बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था। देखो इस नोटिफिकेशन के अंदर बताया गया कि this is to inform that this office has received various representation complaints. बहुत सारी कंप्लेंट्स मिली उनको, किसके रिगार्डिंग, आंसर आंसर शीट के रिगार्डिंग, स्किल टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। अब it is to inform to all the applicants that their representation have been found to be without any basis. देखिए लिखा हुआ है इसके अंदर कि जो भी बच्चों की क्वेरी थी, वो जो भी रिप्रेजेंटेशन रखे उन्होंने, वो बिल्कुल विदाउट एनी बेसिस था। मतलब जो बच्चों ने रखा पॉइंट की हमारी टाइपिंग स्पीड कम आ गई है, बिल्कुल गलत लग रहा है उनको, उन्होंने बोला बिल्कुल गलत है आप लोगों का। और ये क्यों गलत लग रहा है बच्चों को? क्योंकि due to misconception that count, जो काउंट किया गया वो की स्ट्रोक पर किया गया। वो देखिए डिपार्टमेंट खुद बोल रहा है कि जो स्पीड थी वो की स्ट्रोक पर काउंट नहीं की गई, were not taken into consideration. It may be understood that count of key strokes were inversely proportion to the speed and accuracy, accuracy के साथ देखा जाएगा of the words type during words, guys देखिए words type during stipulated time of ten minutes. It is to inform that the number of strokes, जो स्ट्रोक दिखाए गए स्क्रीन के ऊपर on the computer screen at the end of the typing test is not indicative of your speed. समझ में आया गाइस कि जो स्ट्रोक्स दिखाए गए आपके टाइपिंग टेस्ट के एंड में वो डिसाइड नहीं करते कि आपकी स्पीड कितनी है, ठीक है। And accuracy as this included, वो क्योंकि क्यों नहीं करते स्पीड को, क्योंकि उसके अंदर इंक्लूड है क्या रोंगली टाइप वर्ड जो आपने गलत किए हैं, की स्ट्रोक्स ऑफ और बैक स्पेस जिन्होंने यूज़ किया वो भी कम हो गया है। अगर आपने मान लो एक वर्ड लिखा था, मान लो आपको लिखना था गुडनेस, ठीक है, और आपने लिख दिया डी की जगह आपने मान लो एस लिख दिया, गुजनेस लिख दिया, तो जब आप इसको बैक स्पेस करके ठीक करेंगे तो ये जो आपने चार बैक स्पेस यूज़ किए हैं इसके भी तो नंबर कटेंगे गाइज। तो गाइज ध्यान रखना, अगली बार जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसके अंदर आपको बैक स्पेस को कम यूज़ करना है, ट्राई करना है कि पहली बार में ही इन द फर्स्ट अटैम्प्ट आप सही टाइप करें। बहुत बड़ी प्रॉब्लम हुई है इससे, मैं क्यों हुई है मैं बताऊंगा इसके पीछे reason. And use of delete key जिन्होंने बैक स्पेस करके ठीक किया है। Therefore the evaluation is done on the basis of number of correct words. Guys देखिए इसमें लिखा है कि जो इवेल्युएशन किया गया है टाइपिंग टेस्ट का वो करेक्ट वर्ड पर किया गया है, ना कि आपके करेक्टर या फिर स्ट्रोक्स के ऊपर। तो गाइज ये ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन और सबसे बड़ा आपका जो डाउट है वो आंसर इसी से मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या प्रॉब्लम हुई, ठीक है, आपको एक चीज़ मैं समझा देता हूँ। फोर्टी की स्पीड रिक्वायरमेंट थी हमारी, ठीक है। अब जिस बच्चे ने सत्ताईस सौ स्ट्रोक लिखे, ठीक है, उसको लगा कि उसकी स्पीड कितनी होगी, 54 वर्ड पर मिनट हो गई, जबकि ये स्पीड तो सिर्फ स्ट्रोक्स के अकॉर्डिंग आई है ना। इसके अंदर क्या क्या इंक्लूड है, इसके अंदर आपने जो रॉन्ग स्पेलिंग डाली है वो रॉन्ग स्पेलिंग जितनी भी है वो है, इसके अंदर बैक स्पेस है, ठीक है गाइज, और इसके अंदर आपने अगर कोई भी चीज़ दबाई है वापस ठीक करी है, तो ये सारी चीज़ इसके अंदर इंक्लूड है। तो ये स्पीड कहाँ से स्पीड हो गई आपकी, ये स्पीड नहीं है। स्पीड तो वो कैलकुलेट की जाएगी जब आपके रॉन्ग स्पेलिंग वर्ड जो आपने बैक स्पेस किया उस सबको हटाकर जो स्पीड आएगी। इसी वजह से क्या हुआ है, जिस स्टूडेंट की जनरली 54 स्पीड, उसने 54 वर्ड पर मिनट के हिसाब से लिखा, जो जो 10 वर्ड पर मिनट की कमी आ गई वो किस लिए आ गई, वो बैक स्पेस यूज़ करने के लिए आ गई। जो भी आपने बैक स्पेस और ये रॉन्ग स्पेलिंग किया उसके वजह से जनरली ऐसा देखा जा रहा है कि सबकी 10 वर्ड पर मिनट की स्पीड कम हो गई गाइस, ठीक है। तो सबसे पहला प्रॉब्लम ये है कि आप लोगों को DELHI HIGH COURT के एग्जाम में एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो स्पीड होती है वो स्ट्रोक्स पर काउंट नहीं हो रही, किसके ऊपर काउंट हो रही है, वर्ड के ऊपर और करेक्ट वर्ड के ऊपर। और बैक स्पेस जो यूज़ कर रहे हैं, बैक स्पेस से आपकी स्पीड कम हो रही है गाइस, ध्यान रखना है इस चीज़ को। तो बैक स्पेस को कम से कम यूज़ करना है। दूसरी चीज़, जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जैसे कि 40 की स्पीड थी हमारी रिक्वायरमेंट JJA में, जिन स्टूडेंट ने 50 या 50 प्लस की स्पीड रखी है वो ही क्वालिफाई कर पाए। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपको अपने आप को सेफ साइड में रखना है तो आपको जो स्पीड रिक्वायरमेंट है उससे 10 या 15 स्पीड ऊपर रहना पड़ेगा। सो दैट अगर आप रॉन्ग स्पेलिंग भी लिखते हो, बैक स्पेस भी यूज़ करते हो, तो अगर 10 का कम भी हो जाता है तो भी आप क्वालिफाई कर जाओ। ये मैं क्यों बता रहा हूँ अभी पता लग जाएगा आप लोगों को। तो सबसे पहली चीज़ ये ध्यान रखनी है आपको, ये था हमारा एनालिसिस। अब बात करते हैं एग्ज़ाम, जो टाइपिंग टेस्ट हुआ वो टाइपिंग टेस्ट कैसा था, उस टाइपिंग टेस्ट के अंदर कैसे एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया दिल्ली डिस्ट्रिक्ट court ने और क्या रहने वाला है। देखिए ये जो टाइपिंग टेस्ट है ये मेरा खुद का टाइपिंग टेस्ट है। अब आप कहेंगे सर आप भी तैयारी कर रहे हो इस एग्ज़ाम की, नहीं। सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि टीचर, सपोज आपको कोई एक ऐसा टीचर, आप मुखर्जी नगर में पढ़ रहे हो, लक्ष्मी नगर में पढ़ रहे हो, केरला में पढ़ रहे हो, गुजरात कहीं भी पढ़ रहे हो, तो आपको मान लो सीजीएल का बैच चल रहा है, आपके टीचर आपके टीचर आपको सीजीएल का बैच पढ़ा रहे हैं, ठीक है, मान लो सीजीएल के लिए तैयारी करवा रहे हैं आपके, और जो आपका टीचर है सपोज वो टीचर सिर्फ पढ़ाता है क्लास के अंदर, लेकिन वो टीचर खुद एग्जाम नहीं देता। तो इस चीज़ का आप डिफरेंस समझ रहे हो कि जो टीचर खुद एग्जाम देता है, जैसे मैं जो भी बैच पढ़ाता हूँ, जैसे मैं स्टेनो का बैच पढ़ाता हूँ, एसएससी का बैच पढ़ाता हूँ, डिस्ट्रिक्ट court के बैच चल रहे हैं मेरे, डीएसएसबी के बैच चल रहे हैं, तो मैं वो एग्ज़ाम खुद बैठता हूँ देने, सो दैट मैं और बच्चों को दिखाता भी हूँ कि मैंने कहाँ स्कोर किया, कितना स्कोर किया, कैसे आप लोग स्कोर कर सकते हो। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। देखिए आप देखेंगे 99% टीचर, देखिए मैं बहुत विशेष बात बोल रहा हूँ लेकिन ये रियलिटी है, मुखर्जी नगर, लक्ष्मी नगर, जितने भी बड़े इंस्टीट्यूट है, गुड़गांव, जितने भी आपको पता है, 99% टीचर जिस एग्ज़ाम की तैयारी करवाते हैं, हो सकता है उन्होंने 5 साल, 7 साल या 10 साल पहले एग्ज़ाम क्लियर किया हो, लेकिन आज में रियल टाइम में वो एग्ज़ाम देते ही नहीं है उस चीज़ को। और वो एग्ज़ाम देते नहीं है तो वो कैसे उस आ, उस एक्सपीरियंस को बच्चों को सिखाएंगे कि आज जो एग्ज़ाम हो वो क्या है और 5 साल पहले क्या था क्या था। तो गाइज़ इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग इस चैनल से जुड़ें। मैं आपको एक्चुअल जेन्युइनली जो चीज़ें आती है एग्ज़ाम में खुद एक्सपीरियंस करके बताता हूँ और खुद अपना रिजल्ट भी दिखाता हूँ बच्चों को। यहाँ मैंने नहीं दिखाया, यहाँ मैंने रोल नंबर हटा दिया, लेकिन क्लास के अंदर मैं बच्चों को खुद से अपना रिजल्ट दिखाता हूँ, खुद से डिटेल देता हूँ सारी, सो दैट बच्चे ये जज करते हैं कि हाँ सर कहाँ है और सर ने क्या किया और हमने क्या किया। तो गाइज इस चीज़ को सीरियसली लें आप लोग, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको जेन्युइनली इंग्लिश में स्कोर करना है। अदरवाइज़ आपको ऑनलाइन पेड कोर्स खरीदने हैं, यूट्यूब पे पेन ड्राइव कोर्स खरीदने हैं, तो आपको चीट किया ही जा रहा है इतने टाइम से और फिर किया जाएगा, ठीक है। इसके पीछे एक रीज़न और ये देखिए, आपने देखा बहुत सारे यूट्यूबर क्या करते हैं, एक साल कुछ समय के लिए फ्री चैनल दे, फ्री चीज़ें देते हैं और सडनली फिर एक पेन ड्राइव कोर्स आ जाता है, सडनली कोई ONLINE CLASSES आ जाती है। ये सब क्या है? ये सब बेवकूफ़ बनाने की चीज़ें हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे चैनल भी गाइस, देखिए मैं नाम भी दे देता हूँ, बहुत सारे ऐसे चैनल जो बहुत जेन्युइनली अच्छे से पढ़ा रहे हैं। जैसे एक चैनल है।
My favourite feel free to learn. यहाँ पे आप जाएंगे, ये जीके और रीजनिंग, सॉरी ये, अ, रीजनिंग प्लस मैथ करवाते हैं सर, और बिल्कुल फ्री है फ्रॉम द डे वन, जब से चैनल चला है और आज तक ये सब कुछ फ्री प्रोवाइड करते हैं, पूरी की पूरी क्लासेस। तो गाइज चैनल बहुत सारे हैं, ये तो मैंने एक एग्जांपल दिया, मैं आपको और भी बताऊंगा आगे। आप पढ़ेंगे जेन्युइनली आपको बेनिफिट मिलने वाला है। यूट्यूब पे हंड्रेड परसेंट कंटेंट फ्री है, तो आप पेन ड्राइव को जो आपको ट्रिक कर रहे हैं, बेवकूफ़ बना रहे हैं, उनसे बच के रहिए, पैसे बचाएं, टाइम बचाएं, खुद से मेहनत करें। देखिए ऐसी कोई बुक नहीं है इंग्लिश के अंदर जो मार्केट में ना हो, और ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो आप यूट्यूब पे या टीचर से पढ़ते हो जो आपको बुक से नहीं मिलेगा। सब कुछ मिलेगा, बशर्ते आपके अंदर डेडिकेशन होनी चाहिए। वो डेडिकेशन या तो आपको खुद से मिलती है या फिर डेडिकेशन क्लास से मिलती है। तो वो डेडिकेशन के लिए ही मैं यहाँ यूट्यूब पे हूँ, और फिर उसके बाद आपको तैयारी करनी है। अब बात करते हैं ये टाइपिंग टेस्ट की। ये मेरा ही टाइपिंग टेस्ट है, मेरा नाम सुरेंद्र कुमार है और सेक्टर सिक्सटी टू में मेरा टाइपिंग स्पीड था नौ से सवा नौ, ठीक है। ये जो टाइमिंग था ट्वेंटी फाइव मिनट का, तो गाइज इसके अंदर क्या था, फिफ्टीन मिनट तो स्टार्टिंग में उन्होंने रखा। देखो मैं थोड़ा और अच्छे से बताता हूँ आपको। जो टाइपिंग टेस्ट की टाइमिंग टोटल कितनी है, ट्वेंटी फाइव मिनट्स। इसके अंदर क्या होता है कि स्टार्टिंग के फिफ्टीन मिनट तो आपको अंदर बैठा के रखते हैं, इंस्ट्रक्शन आती है कि कैसे करना है क्या नहीं करना है। उस फिफ्टीन मिनट के अंदर पाँच मिनट का जो होता है ना, पाँच मिनट का एक आपका डेमो टाइपिंग टेस्ट होता है, डेमो टाइपिंग टेस्ट। और ये डेमो टाइपिंग टेस्ट क्यों होता है, सपोज आपको कोई कीबोर्ड दिया गया है, वो कीबोर्ड अच्छे से चल रहा है कि नहीं चल रहा है ये आप पता कर सकते हो। उस कीबोर्ड के अंदर कोई, कोई एक बटन भी अगर अच्छे से काम नहीं कर रहा वो चेक कर सकते हो। इसलिए आपको क्या दिया जाता है, इसलिए आपको दिया जाता है ये, अ, डेमो टेस्ट। डेमो टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपका कीबोर्ड ख़राब है तो आप बोल सकते हो, माउस ख़राब, कुछ भी चीज़ आपकी जो काम नहीं कर रही है आप दे सकते हो, इन्विजिलेटर को बता सकते हो, जिससे वो ठीक करके दे दे, ठीक है। तो इसलिए इस पंद्रह मिनट के अंदर से देखिए पच्चीस मिनट का टेस्ट है हमारा, ठीक है, टोटल, जिसमें पाँच मिनट का हो गया आपका डेमो और दस मिनट का तो एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट है, जो आपका एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट मैं अभी दिखाऊंगा कि क्या क्विज, क्या पैसेज आया था, क्या टाइप करना था। तो ये पंद्रह मिनट बच गए, दस मिनट, दस मिनट में आपकी इंस्ट्रक्शन फॉलो फिल की जाती है, आपकी डिटेल विटेल सब चीज़ें देखी जाती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव मार्क्स का टाइपिंग टेस्ट। अब देखते हैं सब क्या हुआ। सबसे पहले, सबसे पहले जो टाइपिंग टेस्ट हुई वो ये हुई, ये है मेरा डेमो टेस्ट, ठीक है, demo, demo of typing. Demo of typing क्या था, देखो ये है, ये भी मैं इसके बारे में आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, पहले ये देख लीजिए आप लोग। ये था demo. The government is responsible for providing various things and facilities to the people, full stop. It is responsible for providing security to the people and constantly works for their welfare. The government also collects taxes in order to have enough amount of money or funds to carry out various welfare programs. The money from The money from the tax is also use for maintenance of the government machinery. देखो ये जितना भी ये पूरा का पूरा जो पाँच मिनट का डेमो था, ठीक है, ये पाँच मिनट का जो डेमो था, इसके अंदर एक चीज़ मैंने जो नोटिस करी स्टार्टिंग में ही कि इसके अंदर सिंगल डिजिट नहीं थी, एक भी डिजिट नहीं थी, मतलब एक भी नंबर नहीं था, अल्फा नंबर कोई भी एक न्यूमेरिकल वैल्यू एक भी नहीं थी, सबसे पहले चीज़। दूसरी चीज़ जो मैंने देखी, कोई भी पंचुएशन मार्क नहीं थी इसके अंदर, ठीक है, पंचुएशन मार्क नहीं है। दूसरी चीज़ इसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट है, दूसरी चीज़ इसके अंदर इंपॉर्टेंट ये है कि वर्ड देखो पैसेज तो इसी ईजी मैं कंसिडर करूंगा इसको, लेकिन जो वर्ड थे ना वो लंबे थे, जैसे गवर्नमेंट छोटा वर्ड नहीं है, रिस्पॉन्सिबल छोटा वर्ड नहीं है, फिर से रिस्पॉन्सिबल, फैसिलिटीज़ छोटा वर्ड नहीं है, प्रोग्राम्स छोटा वर्ड नहीं है, ठीक है, फिर से रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ छोटा वर्ड नहीं है, ठीक है, इसी तरीके प्राइमरली छोटा वर्ड नहीं है, फंक्शनरिंग, ठीक है, इंस्टीट्यूशंस, एडवांटेजेस, ठीक है, और गवर्निंग, इम्प्लीमेंटिंग, ठीक है, और क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, इंटरेस्ट, ये वर्ड छोटे नहीं है। देखिए गाइस, जो टाइपिंग टेस्ट है इजी, लेकिन जो इसके अंदर वर्ड है, वर्ड बहुत बड़े बड़े हैं, जैसे रिस्पॉन्सिबल, आपका कोई भी एक दो वर्ड का वर्ड नहीं, सारे बड़े वर्ड है इसके अंदर। तो सबसे पहली चीज़ आपको जब प्रैक्टिस करनी है टाइपिंग की तो ट्राई करना है बड़े वर्ड लिखने हैं, ठीक है। अब देखिए पाँच मिनट के बाद जब आप पाँच मिनट का टाइपिंग टेस्ट दे दोगे तो आपके सामने आएगी ये चीज़। ये क्या है, ये पूरी नहीं आएगी, ये तो रिजल्ट टाइपिंग टेस्ट के बाद आई है। आपके सामने ऐसे लिखा मिलेगा कि आपने जो स्ट्रोक्स लगाए हैं वो लगाए हैं इतने टू वन फोर, ठीक है, ठीक है गाइस, और ये पाँच मिनट के अंदर है, ठीक है। तो ऐसे दिखा दिया, आप क्या करेंगे, इक्कीस को दो से गुना कर देंगे, बयालीस मान लेंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। हम्म, इस तरीके से ध्यान रखना है। अब देखो इन्होंने क्या दिखाया है रिजल्ट में कि बैक स्पेस यूज किए मैंने 130 गाइस, 130 बार बैक स्पेस यूज किया, ठीक है, और करेक्ट वर्ड्स मैंने लिखे 214, नेट वर्ड ग्रॉस मेरी स्पीड आई थी 43, नेट आई मेरी 42। तो ये जो 130 मैंने बैक स्पेस यूज़ किया, इसके सर बहुत सारे मार्क्स कट गए मेरे। एक्यूरेसी मेरी 99.53 है, लेकिन मैंने बैक स्पेस करके सबको ठीक किया। देखो मैं बताता हूँ मेरा वर्ड क्या गलत था। जो मेरा टाइपिंग में गलत वर्ड था वो सिर्फ एक वर्ड था, वो भी मैंने एंड में ये लिखो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लिख दिया, जो कि गलत था मेरा, ठीक है, बाकी पूरा पैसेज ठीक था। तो ये तो था मेरा पाँच मिनट का जो डेमो टेस्ट था, लेकिन डेमो टेस्ट के बाद जो मेरा एक्चुअल जो टाइपिंग टेस्ट हुआ वो था ये गाइस, ठीक है। ये पूरा देखिए, इसके अंदर भी आप एक चीज़ नोट करेंगे तो वही चीज़ कि ना तो इसके अंदर पंचुएशन मार्क था, ना इसके अंदर कोई न्यूमेरिकल वैल्यू थी, बट इसके अंदर एक चीज़ थी, वो थी आपकी वर्ड थे वो बड़े थे। देखो जैसे लिखा हुआ है यहाँ पे इम्प्लीमेंट्स लिखा हुआ है, गवर्नमेंट लिखा हुआ है, एडमिनिस्ट्रेशंस लिखा हुआ है, एग्जीक्यूटिव लिखा हुआ है, इम्प्लीमेंटेशंस फिर से आ गया, फॉर्मुलेटिंग आ गया, ठीक है, इसी तरीके से आ गया आपका साइंटिस्ट आ गया, एग्जीक्यूटिव आ गया आप लोगों का, परमानेंट आ गया, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव आ गया, एग्जीक्यूटिव फिर से आ गया। इस तरीके से जो वर्ड था ना, कंप्लीटिंग, रिस्पॉन्सिबल, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर आ गया, ठीक है, और आपका बहुत सारे वर्ड ऐसे बहुत बड़े बड़े वर्ड आ गए, ठीक है, पॉलिटिकल पर्सनल आ गया। तो ये जो वर्ड, वर्ड तो बड़े आ गए, लेकिन वर्ड बड़े से कोई फर्क नहीं पड़ता, इसी को ध्यान रखना आप लोगों को, ठीक है। फिर से जब टाइपिंग जो स्ट्रोक आए मेरे मेरे जो स्ट्रोक दिखाए थे उसने, देखो मैं बता दस मिनट के बाद उसने मेरे स्ट्रोक दिखाए थे छब्बीस सौ, तो मैं एज्यूम कर रहा था अपनी स्पीड फिफ्टी टू, मुझे लग रहा था फिफ्टी टू आएगी, लेकिन आप लोग देखो मेरी स्पीड इन्होंने कितनी निकाली, नेट वर्ड पर मिनट निकाली फोर्टी टू वर्ड पर मिनट, जबकि रिक्वायरमेंट कितनी थी फोर्टी टू, तो मतलब मैं तो बाल बाल बचाऊं। इसी तरीके से जो बच्चे टाइपिंग स्पीड के, जो बच्चे वहाँ पर मान लो चौबीस सौ करके आए हैं, तो उनकी स्पीड फोर्टी एट होनी चाहिए थी, दस का माइनस करा कितनी आ गई थर्टी एट, वो बच्चा फेल हो गया। मतलब उसकी स्पीड तो फोर्टी एट थी लेकिन रिजल्ट में कितनी आई थर्टी एट। क्यों आई? क्योंकि दस की कमी कर दी, एक तो बैक स्पेस यूज़ करने की वजह से, गलत स्पेलिंग यूज़ करने की वजह से। इसीलिए गाइज अब जो आपकी टाइपिंग टेस्ट होने वाली है वो होगी थर्टी फाइव की, तो आपको एटलीस्ट घर पर प्रैक्टिस आनी चाहिए आपकी फोर्टी फाइव से प्लस। अगर आपकी फोर्टी फाइव प्लस आ रही है तो आप एग्जाम क्वालिफाई कर पाओगे टाइपिंग का, तो नहीं, वरना नहीं कर पाओगे। सर जेनुअनली मैं बोल रहा हूँ बहुत टफ हो जाएगा अगर आपकी फोर्टी फाइव, अगर आप मान लो आपकी स्पीड फोर्टी आ रही है घर पे और थर्टी फाइव चाहिए तो वहाँ मुश्किल है। आपको एटलीस्ट फोर्टी फाइव प्लस रखनी है वहाँ घर पर, सो that आप वहाँ पर बैक स्पेस यूज़ करने के बाद, कुछ गलतियाँ करने के बाद भी आपकी स्पीड थर्टी फाइव ही आ जाए। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। तो नाइन्टी नाइन मेरे इसके अंदर देखो मैं दिखाता हूँ इसमें एरर क्या था। ये रहा, ये मेरी टाइपिंग है जो मैंने टाइप की है। इसके अंदर शायद मैंने दो टाइप गलत किए थे जो कि मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखिए कोमा तो आया था, कोमा तो मैं बिल्कुल नॉर्मल मानता हूँ, इसलिए कोमे को पंचुएशन मार्क में मैं नहीं ऐसे ऐड कर रहा, हालांकि पंचुएशन मार्क आई, लेकिन कोमे को देखिए बहुत सिंपल है प्रैक्टिस में। देखो एक तो लिखा मैंने कॉन्स्टिट्यूट लिख दिया, कॉन्स्टिट्यूट लिखना था C O N S T I T U T, तो कॉन्स्टिट्यूट लिखना था, कौन सी लिख दिया, आई गलत लिख दिया मैंने, तो एक ये गलत होगी मेरी स्पेलिंग जल्दी की वजह से, ठीक है। इसी को ध्यान रखना, आपको स्लो करनी है। स्लो का मतलब ये है कि फोर्टी की रखनी है एवरेज और गलती को अवॉइड करते हुए चलना है, ठीक है गाइस। एक और होनी चाहिए मेरी टाइपिंग में एरर था शायद, हाँ एक ये है प्रोफेशनल्स, ठीक है, और एक ये ठीक करना है आपको। तो ये चीज़ें आपको ठीक करनी है। अगर आपने इन चीज़ों पर ध्यान दे दिया तो आपकी टाइपिंग स्पीड आ जाएगी और आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। अब जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनके लिए क्या गाइडेंस है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको अब लॉकडाउन चल रहा है, आप घर पे फ्री हो, ट्वेंटी फोर आवर है आपके पास, सोने के दस दस क्यों सात आवर निकाल दो तो आपके पास बहुत टाइम है। एटलीस्ट आपको दो घंटे स्पीड करनी है जो बिगिनिंग स्टेज पे है। जिनकी स्पीड अगर बीस से पच्चीस आ रही है तो उनको तो डेली दो घंटे टाइपिंग स्पीड करनी है घर पे कम से कम, ठीक है। और जिन बच्चों की स्पीड थर्टी टू थर्टी फाइव आ रही है उनको कम से कम एक आवर डेली करनी है, डेली। और जिनकी स्पीड आ रही है फोर्टी और फोर्टी फाइव से प्लस उनको भी एक आवर ही करनी है गाइस। क्यों करनी है? आपको देखो अपने आप को भीड़ से अलग करना है, आपको वहाँ पे फिफ्टी फाइव की स्पीड निकालनी है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा स्पीड होगी तो ज़्यादा चांसेस है आपके ज़्यादा अच्छी स्पीड आएगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, स्पीड प्रैक्टिस से आती है। हाँ, आप स्पीड कैसे इंक्रीज कर सकते हो, आप गेम्स खेल सकते हो टाइपिंग की। और ये गेम कब होगी? ये दो घंटे के प्रैक्टिस के बाद टाइपिंग की गेम होगी। ऐसे नहीं कि आप स्टार्टिंग की गेम से करो, नहीं, दो घंटे आपको पहले प्रैक्टिस करनी है, फिर गेम करनी है। जैसे एक बॉक्स आता है, इसके अंदर ऐसे वर्ड लिखने होते हैं, जैसे मान लो लिखा हुआ है यहाँ पे जोवियल, तो अगर आपने टाइप नहीं किया तो वो नीचे आके बंद हो जाएगा। तो इसीलिए ये वाली गेम मैं बहुत खेली और इससे मेरी बहुत ज़्यादा स्पीड हुई है। तो जो मेरी 55 स्पीड घर पर अभी आ रही है, और जब मैंने टाइपिंग टेस्ट दिया था तब मेरी 65 थी, तो वो क्यों थी? मैंने गेम बहुत खेली और डेली प्रैक्टिस की। तो आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो ठीक हो जाएगी। Only practice can increase your speed. तो गाइज ये था मेरा टाइपिंग टेस्ट का एनालिसिस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, टाइम को यूटिलाइज कीजिए। टाइपिंग टेस्ट आपका हो सकता है कि थोड़ा सा लेट आए, लेकिन लेट है तभी तो आपके पास टाइम है, तो अदरवाइज टाइम ही नहीं होता। आप लोगों के पास टाइम है, यूटिलाइज कीजिए, स्पीड को ग्रो कीजिए। Not only for this exam, for your whole life. कभी टाइपिंग करो तो आप कभी मेल करो, कभी मैसेज करो तो आप स्पीड से कर पाओ। भीड़ से अलग होने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ किया जाना चाहिए। अगर आप टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ कर रहे हो तो आप जीत सकते हो। ठीक है गाइज, तो ये मेरा एनालिसिस था, बहुत अच्छा मेरे हिसाब से। बाकी आपको जैसा लगा आप कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें, अच्छा नहीं लगा तो ना सब्सक्राइब करें। बट अगर आप जेन्युइनली इंग्लिश की complete lecture with complete analysis and free में आप चाहते हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने ब्रदर सिस्टर के साथ, सो दैट उनको भी एडवांटेज मिले। DELHI HIGH COURT का पूरा का पूरा ग्रामर, ग्रामर का कोर्स चल रहा है और साथ में ही वोकेबलरी का कोर्स चल रहा है। तो वोकेबलरी में मैं लगभग 5000 वर्ड कराऊंगा, ग्रामर पूरी कराऊंगा ही कराऊंगा। तो इस एग्ज़ाम के बाद, इस कोर्स के बाद आप चाहे सीजीएल दे देना, चाहे आप डीएसएसबी दे देना, चाहे कोई भी एग्ज़ाम दे देना, स्टेट सेंटर एनी सीपीओ दे देना, चाहे आप लोग चाहे एनडीए का दे देना, कोई भी एग्ज़ाम दोगे सब एग्ज़ाम आपके क्लियर हो जाएंगे गारंटी के साथ। माइनर सा फ़र्क होगा एक परसेंट का, अगर मान लो बहुत ही ज़्यादा फ़र्क पड़ गया तो एक से दो परसेंट का फ़र्क पड़ेगा, आपकी कितनी ही महंगी क्लास हो, कितना ही बड़ा टीचर हो। तो guys don't waste your time, don't waste your money, come here, join my channel, subscribe my channel, आपको जिससे हेल्प मिलेगी। थैंक यू गाइज, अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें LearnSure चैनल को। Thank you guys.